Hello friends, welcome to my channel. आज आप लोग को chemical bonding चैप्टर के Hybridization टॉपिक के क्वेश्चन करवाएंगे, क्योंकि ये चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए हम इसके टॉपिक वाइज क्वेश्चन कर रहे हैं ताकि आपके मैक्सिमम से मैक्सिमम क्वेश्चन कवर हो जाए। क्वेश्चन कर लेते हैं। Question number 1, the S P three D two hybridization of central atom of a molecule would lead to. तो यहाँ पे इस क्वेश्चन में पूछा है कि ऐसा Hybridization जिसमें एस पी थ्री डी टू होगा उस सेंट्रल एटम के मॉलिक्यूल की हमें ज्योमेट्री बतानी है। तो option A is given square planar geometry, option B tetrahedral geometry, option C trigonal bipyramidal geometry and option D is given octahedral geometry. तो गाइस यहाँ पे ऑप्शन डी आपका राइट है, दैट इज ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री। जो S P three two hybridization है उस पर सेंट्रल एटम के मॉलिक्यूल की जो ज्योमेट्री होती है वो ऑक्टाहेड्रल होती है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन डी राइट होगा। इसमें दो एंगल 90 डिग्री का होता है। Question number 2, shape and hybridization of I F respectively are. तो यहाँ पे आई एफ मॉलिक्यूल का हमें पहले शेप बताना है, Hybridization. तो सबसे पहले हम यहाँ पे Hybridization निकालेंगे, उसके बाद इसका शेप बताएंगे। तो ऑप्शन ए दिया है trigonal bipyramidal comma S P three D, option B is given seesaw shape and S P three D, option C square pyramidal comma S P three D two and option D is given pentagonal pyramidal. तो गाइस सबसे पहले हमें आई एफ फाइव जो मॉलिक्यूल है उसका स्ट्रक्चर बनाना है। तो आप स्ट्रक्चर बनाएंगे तो उसका जो Hybridization आता है वो एस पी थ्री डी टू होता है और यहाँ पे उसका जो शेप आएगा स्क्वायर पिरामिडल। तो यहाँ पे स्क्वायर पिरामिडल इसलिए आता है कि उसमें 5 बॉन्ड पेयर्स हैं और एक लोन पेयर, तो एक लोन पेयर पाए जाने से इसकी ज्योमेट्री जो स्क्वायर पिरामिडल हो जाती है, इसलिए ऑप्शन सी आपका राइट हो गया। Question number 3, the structure of S F four two minus is. यहाँ पे सल्फेट का आपको पूछा है स्ट्रक्चर, तो ऑप्शन दिया है, अ, trigonal planar, option B tetrahedral, option C pyramidal and option D square planar. तो गाइज यहाँ पे सल्फेट जो है उसका आपको स्ट्रक्चर बताना था, तो यहाँ पे ऑप्शन बी राइट हो गया टेट्राहाइड्रल। सल्फेट जो होता है उसका जो स्ट्रक्चर होता है वो टेट्राहाइड्रल। आप इसे डायरेक्टली भी याद कर सकते हैं या फिर आप इसका स्ट्रक्चर बनाइएगा सल्फेट आयन का सबसे पहले, उसके बाद से आप इसका लोन पेयर गिन लेंगे, फिर उसका जो बॉन्ड पेयर वगैरह गिन लेंगे, उसके बाद से इसकी Hybridization निकालने के बाद इसकी ज्योमेट्री देख लेंगे। तो ज्योमेट्री जो आपकी आ गई टेट्राहाइड्रल, आप इसे डायरेक्टली याद कर लीजिएगा। Question number 4, the molecular geometry of B F three is. तो यहाँ पे बी एफ थ्री का मॉलिक्यूलर ज्योमेट्री हमें बताना है, तो ऑप्शन देख लेते हैं। Option A tetrahedral, option B pyramidal, option C square planar and option D trigonal planar and option E भी दिया है लीनियर। तो गाइज यहाँ पे हमें बी एफ थ्री मॉलिक्यूल की ज्योमेट्री बतानी थी, तो सबसे पहले हम यहाँ पे बी एफ थ्री का Hybridization निकालेंगे। तो बी एफ थ्री मॉलिक्यूल में सिग्मा बॉन्ड पेयर जो बोरॉन से एटम जुड़े वो 3 है और लोन पेयर इस पे देखेंगे तो 0 होता है। तो यहाँ पे टोटल इलेक्ट्रॉन 3 हो गए और बॉन्ड पेयर 3 है, तो यहाँ पे इसलिए Hybridization इस पे एस पी टू होगा और एस पी टू होगा तो इसकी ज्योमेट्री जो है ट्राइगोनल प्लेनर होगी। इस तरह से आप इसे Hybridization निकालने के बाद इसे सॉल्व कर सकते हैं। तो ऑप्शन आपका डी राइट हो गया, trigonal planar. Question number 5, hybridization of central atom in N F three is. तो यहाँ पे एन एफ थ्री मॉलिक्यूल में हमें सेंट्रल एटम पे Hybridization बताना है, यानी हम यहाँ पे नाइट्रोजन का निकालेंगे। तो option A is given S P three hybridization, Option B S P hybridization, option C S P two hybridization और option D D S P two hybridization. सबसे पहले इसे सॉल्व करने के लिए हम एक रूल अप्लाई करेंगे, S equal to one by two V plus M minus C plus A. तो जो वी है यहाँ पे वैलेंस सेल है इलेक्ट्रॉन की और एम है चार्ज एंड केटायन और ए है चार्ज एंड एनायन। तो S equal to one by two S plus three, तो इसको हम सॉल्व करेंगे तो फोर आएगा। फोर यानी कि एस पी थ्री Hybridization यहाँ पे हो गया, इसलिए ऑप्शन आपका राइट हो गया, S P three hybridization N F three में होता है। तो गाइस ये था Chemical Bonding के Hybridization टॉपिक के क्वेश्चन। क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा। गाइस कल मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ। बाय।